हाई फ्रेंड्स इस हिमान सूप्रमदेवेडवाइजरी और आज के इस वीडियो में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनेलिसिस देखेंगे और फिर कुछ स्टॉक्स मैं आइडेंटिफाई किये हैं जिसको हम कल इंट्राड में कैसे काम कर सकते हैं वो डिसकस करेंगे कि आज निफ्टी ने 20 ये में के आज पास से एक बहुत ही स्ट्रॉंग फॉलो थ्रू दिया है और बहुत ही स्ट्रॉंग बुली स्केंडल बनाई है और जैसे हमने कल डिसकस किया था कि अगर यहां पर हमें कुछ कंसेक्रिटिव क्लोजिस मिलते हैं तो फिर यह जो रेजि सब्सक्राइब के साथ कॉंकर कर सकता है तो माय पॉइंट इस डैट कि अगर एक या दो दिल हमने यहां पर स्पैंड कर लिए 850 के ऊपर क्लोजिंग दे दी तो यहां पर क्या है कि गैपकी पॉसिमिलिटीज मुझे ज्यादा लग रही है कि यह रेजिस्टेंस को मार्केट सब्सक्राइब के साथ ही कॉंकर करेगा और अब हमारे पास किया है कि यह जो लेवल से डैट इस एराउंड 14,461 और यह जो लेवल है 14,620 यह पूरा जोन है वह क्या है कि बहुत ही स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन के तोर पर काम कर सकता है अब मैं ऐसा एक्सक्राइब कर रहा ह है तो यह लेवल तक नहीं आना चाहिए अब क्या है कि उसको निकली जाना पड़ेगा वह क्या है कि अभी सिख्टी के नीचे है तो अब देखते है कि मुग कैसे आते उसमें बहुत सारी चीज़े डिपेंटेंट रहती है और फिर क्या है कि हम एड्यस्मेंट करने पड़त पर आज गया कि बहुत ही स्ट्रॉंग बुलिस केंडल बनाई है और यह पूरे चार दिन का जो लॉस था एक ही केंडल में उसमें कवर कर दिया और इंट्रेस्टिंग्ली यह जो रेंज है उसके ऊपर क्लोजिंग दिया है तो गोइंग फॉरवर्ड थर्टी फॉर ताउज बहुत ही स्ट्रॉंग बुलिस केंडल बनाई है और अब यहां पर यह जो जो जोन है पूरा थर्टी वन तॉज़न वन एक बहुत ही स्ट्रॉंग सपोर्ट हो गया है अब मार्केट को उपर जाना है तो यह जो जोन में नहीं आएगा राधर आयम एक्स जोन में जाना चीए और वहां पर थोड़ा बहुत टाइम प्रेंट करें भी एक क्या दो निकाल सकता है बट यह जोन में फिर जाके तो थोड़ा टाइम कर सकता है और फिर क्लाउड के ऊपर अगर प्राइज चली गई और एक हैल्वी कॉंसोली लेसल हमें मिलता है और उसक सब्सक्राइब के साथ डिसक्राइब कर देखें कि यहां पर प्राइज जो क्लाउड के ऊपर गई थी और फिर एक हैल्दी कॉंसोलीडेशन में देखने को मिला और जैसे ही यह का हाई ब्रेक किया और एक अच्छा स्ट्रक्टिर आप देखें कि और इस वेरी क्लासिकल टे अब हम देखते हैं कि इंट्राडे में कैसे प्लान कर सकते हैं तो अगर गैप अप होते हैं फर इक्जांपल यहां पर 15,000 के ऊपर गैप अप होते हैं तो फिर गया करना चाहिए हमें कि प्रीवेस जेह हाई तक आए और वहां पर सपोर्ट लेके बाउंस का में वेट करना है या तो भी गया हो सकता है कि प्रीवेस डेहाई को टाच करके उसी के ऊपर एक अच्छा कॉंसोलिडेशन हमें मिले और फिर ब्रेक आउट आता है तो उसको हम प्लान कर सकते हैं अगर यह रेंज में ओपन होते हैं तो यह 850 के आसपास का एक स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन ह है वहाँ पर हम प्राइज एक्षिन को देख सकते हैं जैसे मैंने पहले अभी एक्षिन के उस तरह कि एक हायर आई का फॉर्मेशन देखने को मिलता है या तो फिर यहां पर एक थोड़ा बहुत कॉंसोलिडेशन मिलता है तो फिर यह ट्रेट प्लान कर सकते हैं लॉंग और आप Nifty का यह कि 787 85 की बहुत दरा तो हम सॉंट पर नहीं essionäre नहीं गरना चाहिए तो को देखते हैं कि इन्टवान करना है मैं करना हूं कैसे आफ़ल सकते हैं सकते हैं इस तो बैंक देखे में यहां से क्लाउद मेले करना हो क्लम ने तो डिसकस किया ठाट अगर यह रेंज म बहुत ही स्ट्रॉंग ट्रेंड यहां से डेवलप हो गया और मार्केट सीधा ही उपर निकल गया निफ्टी में थोड़ा बहुत बहुत देखने को मिला और वहां पर एक अच्छी एंट्री मिली निफ्टी को में प्लान करना हो तो अगर गैप अप हुए तो प्राइब कर सकते हैं अगर यह रेंज में ओपन होते हैं 33,300 और 33,600 अगर यह रेंज में ओपन होते हैं पिर यह त्वड़ा ट्रिकी हो जाएगा कि इसी रेंज में मार्केट साइडवेज मूव कर सकता है यह इक इंपोर्टन सपोर्ट जोन है यहां पर इसके आजपास मार्केट आता है 32,900 तो डैफिनेटली हम यहां पर लॉंग कर सकते हो और यहां पर एक स्टॉपलोस हम क्या है कि 32,700 के आजपास का स्टॉपलोस लगा सकते हैं और इन आज किस के स्ट्रॉंग मूव यहां पर कर सकते हैं वह 33,300-500 के आजपास जा सकता है तो बैंक निश्टी में कुछ इस तरह से हम प्लानिंग कर सकते हैं अब कुछ स्टॉक्स हम देखते हैं इंट्राडे के लिए जो मैंने प्लान किए दो फर्स्टॉक इस अदानी पॉर्ट में देखे के प्राइज जो है वह क्ला कर देखे दो प्लाउड के असपास सपोर्ट लेके क्लाउड के ऊपर ही यहां पर क्लोजिंग दिए और अदानी पॉर्ट में क्या और यह स्कुएऽ ब्रेट ड़की देख सकते हो तो एक ब्रेकाउट आया इंट्रा डवाल में तो ब्रेकाउड क्या सटेन होने की प्रॉइ कर सकते हैं और हमारा स्टॉप लोस रहेगा 745 के आसपात और हम एक्सपेक कर सकते हैं या तो अगर ट्रेंड अच्छे से मेटरलाइज हुआ तो 790 या 800 तक भी यह जा सकता है 760 के ऊपर 745 का स्टॉप लोस लगा के हम यह ट्रेड को प्लान कर सकते हैं दूसरा जो ट्रेड है डाइज गुजराद गैस भी मुझे ठीक लग रहा है विकोज आप देखे कि यहां वह प्राइज जो है वह क्लाउड के ऊपर है और दूसरा इंपोर्टन पॉइंट यह है कि में भी डेली में स्कुईज है अब गुजराद गैस का डेली का चार्ट देखोगे तो डेली में स्कुईज है और यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि दिस इन हेड़ एक बॉलिंजर बेंच के रिलेटेड कंसेप्ट है कि आपको दिखाता है कि जो ब्रेक आउट आयो गलत साइड में और फिर मार्केट रिवास हो गया है हमें यह क्या दिखा रहा है यहां पर मार्केट नीचे जा रहा है वाट सड़नली यहां पर रिवर्सल आ गया है तो बैरी पॉजिटिव सिगनल तो गुजराद गैस अगर कल कि यह जो हाई है आज का 533.80 तो यहां पर हम स्टॉप लोस लगा सकते हैं और हम क्या है कि यह जो हाई है उसके आसपास जा सकता है तो यह ट्रेड को हम इस तरह से प्लान करते हैं और एक तीसरा स्टॉक है जो मुझे इंट्राड के लिए काफी ठीक लग रहा है आप देखें कि यहां पर बहुत ही जूशी स्क्वीज है और दो इंपोर्टेंट स्विंग्स यहां पर है और दूसरा जो आज का हाई है तो यह ट्रेड को हम कैसे प्लान कर सकते हैं 571 को क्रॉस किया तो फिर थोड़ी बहुत हम पोजिशन एड़ करेंगे और फिर 574 को क्रॉस किया तो हम स्केल अप करेंगे और दोनों केस में हमारा जो सब्सक्राइब करेंगे और उसका भी डेली का स्ट्रक्चरा में देखना हो मैकडोल का तो काफी ठीक लग रहा है इसको में कई टाइम से ट्रेक कर रहा हूं आप देखिए कि टूंडेड ऐसेवे को होल्ड कर रहा है उसको कर किया था वॉल्यम से आरसाइज 60 के ऊपर है आपका एक्षण में आने का ट्राय कर रहा है और यह पोटेंशिल ट्रेंड यहां से डेवलप हो रहा और यह 574 का ही एक इमेडियाट हर्डल है तो उसको क्रॉस किया तो 585 590 कि यह जाने की उसकी प्रॉइबिलिटी है तो एक स्ट्रॉंग इंट्रारा में ट्रेंड हमें मिल सकता है तो यह मैकडवल को हम इस तरह से प्लान कर सकते है तो आई होप फ्रेंड कि यह जो चीजे मैंने आपके साथ डिसकस किये वह आपको कल ट्रेडिंग में जरूर हुआ है